नमस्कार, बालमित्र में आपका स्वागत है। आज हम बाल गंगाधर तिलक जी पर दस पंक्तियाँ निबंध देखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। बाल गंगाधर तिलक एक महान स्वतंत्रता सेनानी थे। उनका जन्म 23 जुलाई 1856 को महाराष्ट्र में हुआ था। उनके पिता का नाम गंगाधर पंत और माता का नाम पार्वती बाई था। उन्हें लोकमान्य तिलक के नाम से भी जाना जाता है। वह उस समय के महाराष्ट्र के शासक छत्रपति शिवाजी महाराज जी के बहुत बड़े प्रशंसक थे। उन्होंने सन 1905 में स्वदेशी आंदोलन शुरू किया। उन्होंने भारत के लोगों को स्वराज्य की अवधारणा से परिचित करवाया। उन्होंने शिव जयंती और गणेश पूजा के सार्वजनिक उत्सव की शुरुआत की। उन्होंने गीता रहस्य नामक सबसे प्रसिद्ध भाष्य की रचना की। 1 अगस्त 1920 को मुंबई में उन्होंने आखिरी सांस ली और इस दुनिया को अलविदा कहा। धन्यवाद। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक धन्यवाद।